कि चारों कोन पोखरा खनैबो, छठिया होई है जरूर। जौने गावे जइहे मोरी बिटिया, छठिया पुजई है जरूर, तलवा खनई है जरूर। तो ताल खनाना, जल संरक्षण, पानी की बड़ी बड़ी व्यवस्था जो छठ के आयोजन के पीछे छुपी है, वो तो कृत्रिम घाट में पूरी नहीं हो सकती। पहला तो जो कृत्रिम घाट की व्यवस्था है उसकी व्यवस्था देख सकूं, मैं संतुष्ट हूं। मैं यहाँ के जो जिले के डी एम हैं अरुण मिश्रा जी, उन्होंने बहुत अच्छे से मुझे सारी बातें बताई, एस डी एम को भेजा और जो भी सुविधाएं और चाहिए वो अच्छे से कर रहे हैं। मैं लोकल गवर्नमेंट का, लोकल लोगों का धन्यवाद करता हूं। लेकिन यमुना जी पे प्रतिबंध जिस कालिंदी कुंज के वो झाग अमोनिया फास्फोरस के कारण लगा है, उससे चिंतित भी हूं, क्योंकि वो जो भी जाएगा किनारे उसको नुकसान पहुंचाएगा। लेकिन इसमें कालिंदी कुंज के झाग के बाद पूरी यमुना जी को छठ के लिए बैन कर देना, मैं इसको थोड़ा सा अत्याचार मानता हूं, क्योंकि दिल्ली की पूरी यमुना जी वो गंदी नहीं है। दिल्ली में वजीराबाद बैराज के पहले की यमुना जी और वजीराबाद बैराज के बाद की यमुना जी, दोनों में अंतर करना चाहिए। वजीराबाद बैराज के ऊपर को परमिशन देना चाहिए। ये सारी जो जगह आप देख रहे हैं, यहाँ छठ होता है। कालिंदी कुंज के झाग का असर वजीराबाद बैराज के ऊपर नहीं है, इसलिए इसको छठ के लिए परमिशन दिया जाए, ये हमारी प्रार्थना है।
एक यहाँ आपके जो, जो आए थे उसमें से लोग कह रहे थे कि ये कृत्रिम घाट कब तक, हम दिल्ली में बरसों से रह रहे हैं लेकिन छठ है, इसको लेकर क्या?
कृत्रिम घाट सोनिया विहार में तो पिछले साल से बनना शुरू हुआ है। पूरे दिल्ली में भी कई जगह कृत्रिम घाट आज भी पार्कों में बनते हैं। ठीक है, वो आस्था आपकी पूरी हो रही है, लेकिन जो छठ की सोच है कि छठ के बहाने प्राकृतिक जल के आ, साधन बने, तालाब खुदे तो हमेशा खुदे रहे, वो तो कॉज मर जा रहा है ना।